नमस्कार मैं हूँ कविता टिम इंडिया के मौझूदा दौर में स्पिन की एक नई जोडी ने जन्म ले लिया है और इस नई जोडी ने क्रिकेट के मैदान पर तैहल का मचा रखा है इस नई जोडी के दो नायाब हीरे कुलदीब यादव और चहल ने बीते दिनों में अंतराश्चरी क्रिकेट में एक ऐसी गेंद बाजी की है जैसे हर गेंद मानो केबल विकेट लेने के लिए ही फैकी जा रही हो लेकिन आज हम आपको भारत के पहले चाइनमेन के बारे में एक ऐसा किस्ता बताएंगे जब एक आस्ट्रियाई कप्तान ने अपने गेंद बास से उन्हें घायल करने के लिए बोल दिया था जी हाँ, कुल्दीब यादव ने टॉक शो के दौरान इस बात का खुलासा किया है जैसर बात सार 2017 की है भारत और आस्ट्रेलिया के बीच धर्म शालर में टेस्ट मैच खेला जाना था और कुल्दीब यादव ने आस्ट्रेलिया के खिलाफ इस टेस्ट से डेब्यू भी किया था अपने पहले मैच में ही कुल्दीब ने चार विकेट लेकर कंगारू खेमे में खलबली मचा दी थी और इसी मैच का जिकर करते हुए कुल्दीब ने बताया कि जब मैं बल्ले बाजी के दोरान क्रीस पर पहुँचा तो कंगारू कप्तान स्टीब स्मिथ ने अपने तेज गेंद बाज पैट कमिंच से कहा कि वो कुल्दीब की रिप्स पर गेंद डाले और इसकी पसलियों को तोड़ दे ताकि वो अगली इनिंग्स में गेंद बाजी नहीं कर सके कमिंच से अपने कप्तान के कहया अनुसार गेंद बाजी की लेकिन कुल्दीब ने शौट गेंदों से खुद को और अपने विकिट दोनों को बचाए रखा कुल्दीब ने इस पारी में 10 रन भी बनाए और बाद में उने नेथन लाइन ने आउट किया टीम इंडिया ने ये टेस्ट मैच जीसकर सीरीज 2-1 से अपने नाम कर ली क्रिकेट से जुड़ी हर खबर के लिए आप बने रहिए हमारे साथ